जय माँ काली मित्रों, आपका मेरे चैनल माँ काली माँ दुर्गा शक्ति संवाद में स्वागत है। मित्रों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कीजिए जिससे मेरी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। मित्रों, आज का जो विषय है वो विषय ये है कि जिन बच्चों पर सवारियाँ आती हैं, जिन लोगों पर सवारियाँ आती हैं, तो वो ऐसा क्या करें कि उनकी सवारी की शक्तियाँ बढ़ जाएँ और सवारियाँ खुल कर आएँ। कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं, अगर वो करते हैं तो उनकी शक्तियाँ बढ़ जाएंगी और जो वचन वो करते हैं वो वचन भी सत्य होंगे। तो कुछ नियम है, केवल आपको नियमों का पालन करना होगा और एक दो क्रिया ऐसी हैं जो आपको करनी होंगी, जिसके बाद आपकी शक्तियों की सवारियों की शक्ति बढ़ जाएगी और आपको पूर्ण ऊर्जा प्राप्त होगी। साथ ही आपकी जो वचन होते हैं, कहते हैं सभी कि वचन सत्य नहीं होते, वचन झूठे हो जाते हैं, तो आपके वचन भी सत्य होंगे। तो आप ध्यान से सुनिएगा, वीडियो को पूरा सुनिएगा ताकि आपको पूरी बात समझ में आए। तो मित्रों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, सवारी बहुत बच्चों पर आती है, बहुत लोगों पर आती है, लेकिन ऐसा क्या कारण होता है कि सवारी की शक्ति नहीं बढ़ पाती है? देखिए, कुछ लोग ऐसे होते हैं, कुछ लोग क्या, मैं तो अधिकांशतः लोगों को ऐसा मानती हूँ जिनको सवारी से संबंधित जानकारी नहीं होती। कुछ बच्चों के पास ज्ञान का अभाव होता है, कुछ लोगों के पास शिक्षा का भी अभाव होता है और स्तोत्र उनके पास नहीं होते जिससे वो कि किसी भी प्रकार की जानकारी को प्राप्त कर सके। लेकिन फिर भी जिन बच्चों के पास सवारियाँ आती हैं, अगर वो वीडियो सुनते हैं तो ध्यान से सुनें। जिन लोगों के शरीर पर सवारी आ रही हैं और वो शक्ति बढ़ाना चाहते हैं, उनको जितना ज़्यादा हो सके अपने शरीर को स्वच्छ रखना चाहिए। यानी आपको अपने शरीर को शुद्ध पवित्र रखना चाहिए, स्वच्छ रखना चाहिए। आ, किसी प्रकार की भी गंदगी आपके शरीर में नहीं रहनी चाहिए। आपका तन भी स्वच्छ होना चाहिए, आपका मन भी स्वच्छ होना चाहिए और आपकी आत्मा भी शुद्ध होनी चाहिए। तो इसके लिए आपको प्रयास करते रहना चाहिए। आपको रोज़ स्नान करना चाहिए। स्नान करने के बाद में आपको अपने इष्ट देव की पूजा अवश्य करनी चाहिए। साथ ही आपको उस देव की भी पूजा आराधना और सेवा करनी चाहिए जो आपके शरीर पर आते हैं, क्योंकि ऐसा होता है कि हमारे जो इष्ट देव होते हैं वो अलग होते हैं और सवारी वाले देवता अलग होते हैं। तो आप इस बात को बिल्कुल ना भूलें कि जिन देव की सवारी आपके शरीर पर आ रही है, केवल आप उन्हीं की पूजा करें। आपको अपने इष्ट देव की भी पूजा अवश्य करनी है। साथ ही ऐसे बच्चों को जो है सूतक पातक के भोजन को बिल्कुल खाना नहीं चाहिए, बिल्कुल भोजन नहीं करना चाहिए। और अगर वो इस प्रकार का भोजन करते हैं तो उनकी जो सवारी होती है वो बंधती है कहीं ना कहीं, उसकी ऊर्जा कम होती है, क्योंकि जो सवारियाँ आती हैं शरीर पर वो शुद्ध रूप में आती हैं और अगर आप उनके साथ शुद्धता स्वच्छता नहीं रखते हैं तो फिर वो सवारियाँ बंधने लगती हैं, वचन उनके झूठे होने लगते हैं। मांस मदिरा का आपको बिल्कुल सेवन नहीं करना चाहिए। लहसुन प्याज से भी आपको बचना चाहिए। जितनी कोशिश हो सके आप इसको त्यागने की कोशिश कीजिए, लेकिन अगर नहीं कर पाते तो देखिए मजबूरी होती है, लेकिन फिर भी अगर आप इसका प्रयत्न करेंगे तो आप कर सकते हैं।
जिन व्यक्तियों के शरीर में सवारियाँ आती हैं, उनको जो है, जिस देवता की सवारी आती है, उस, उनके इष्ट देव की भी पूजा अवश्य करनी चाहिए। यानी उनके जो आराध्य देव हैं, उनकी पूजा करनी चाहिए। जैसे उदाहरण के रूप में मैं आपको बता देती हूँ। उदाहरण के रूप में जैसे कि आपके पास बालाजी के दूत आते हैं तो आपको सीताराम भगवान की ज़बरदस्त पूजा करनी चाहिए, उनकी आराधना करनी चाहिए। क्योंकि जब आप उनकी पूजा करेंगे, यानी सीताराम भगवान की अगर आप पूजा करते हैं तो हनुमान जी बहुत प्रसन्न होते हैं और प्रसन्न होने के बाद में वो आपकी ऊर्जा में और शक्ति में वृद्धि करते हैं। इसी प्रकार से जिन लोगों के पास माँ काली की सवारी आती है, माँ दुर्गा की सवारी आती है, उनको भोलेनाथ की पूजा ज़रूर करनी चाहिए, उनको मनाना चाहिए, उनके मंत्र का जाप करना चाहिए। तो इससे भी आपकी सवारियाँ, आपकी शक्तियाँ खुलेंगी धीरे धीरे करके। जिन व्यक्तियों को सवारी आती है, उनको सूर्य को जल अवश्य देना चाहिए। आपको सुबह प्रातः उठकर जितनी जल्दी आप उठ सकते हैं, जिस समय सूर्य लाल होता है, यानी जो उनकी रश्मियाँ होती हैं, किरणें होती हैं, वो ठंडी होती हैं, उस समय पर आपको सूर्य को जल अवश्य देना चाहिए। और जिन लोगों पर सवारियाँ आती हैं, उनको नवरात्रि में अवश्य पूजा करनी चाहिए, नवरात्र की चौकी भी लगानी चाहिए, कन्या पूजन भी अवश्य करना चाहिए और कन्याओं को मीठा अवश्य खिलाना चाहिए, जिससे कन्या प्रसन्न होकर आपको आशीर्वाद देकर जाती हैं। जिन व्यक्तियों के ऊपर सवारियाँ आती हैं, उनको जीवों की सेवा करनी चाहिए, पशुओं को भोजन कराना चाहिए, गाय को चारा डालना चाहिए। साथ ही आपको अपने जो है जितने भी विकार होते हैं मनों के, उन पर आपको नियंत्रण करना चाहिए। जैसे कि काम, क्रोध, लोभ, ईर्ष्या, लालच, इनसे आपको दूर रहना चाहिए, क्योंकि ये सामान्य व्यक्तियों के लिए हैं, आप जैसे व्यक्तियों के लिए ये चीज़ें नहीं बनी हैं। तो इस प्रकार की भावना से भी आपको बचना चाहिए। साथ ही ऐसे व्यक्तियों को पराई स्त्री पुरुष से भी दूर रहना चाहिए। कोई किसी भी प्रकार की अपने पति या पत्नी के अलावा किसी और के लिए आपके मन में कोई भाव नहीं आना चाहिए। आपको घर में वर्ष में कम से कम दो बार हवन अवश्य कराना चाहिए और अगर आप ये हवन नवरात्रि में कराते हैं तो इसकी विशेष ऊर्जा आपको प्राप्त होती है। और जिन बच्चों को सवारी चाहिए, बहुत से बच्चों का ये प्रश्न होता है कि हमें सवारी चाहिए, तो ऐसे बच्चों को भी जो है हवन अवश्य अपने घर में कराना चाहिए, दुर्गा सप्तशती का पाठ अपने घर में अवश्य बिठाना चाहिए। जिस देवता की सवारी आपके शरीर में आती है, आपको उनको समय समय पर भोग देते रहना चाहिए। यानी कि आप एक दिन बांध लीजिए, या तो आप सप्ताह में एक बार भोग दें, या पंद्रह दिन में एक बार भोग दें, या मासिक भी आप दे सकते हैं, यानी माह में एक बार भी आप भोग दे सकते हैं, लेकिन आपको भोग अवश्य देना चाहिए। अगर आप अपने देवता को भोग नहीं देते हो तब भी आपकी सवारी कहीं ना कहीं बंध जाती है।
और अगर जैसे कि आपके घर में सवारी आती है और सवारी अगर वचन करती है और वो वचन जब सिद्ध हो जाता है, सिद्ध होने के बाद में भी आपको एक भोग अवश्य देना चाहिए और वो भोग धन्यवाद का भोग कहलाता है, जो आपको अपनी इच्छा से और उनको प्रसन्न करने के लिए देना चाहिए। इससे क्या होता है कि देवता प्रसन्न होते हैं और उन, वो आपकी ऊर्जा में वृद्धि करते हैं। तो ये सभी छोटी छोटी बातें हैं, अगर आप इनका पालन करते हैं तो आप अपनी शक्तियों को बढ़ा सकते हैं, अपनी ऊर्जा को बढ़ा सकते हैं। और जब ऊर्जा बढ़ेगी तो आपके वचन भी सिद्ध होंगे और वचन सिद्ध होंगे तो आपके कार्य भी सिद्ध होंगे। तो इस प्रकार से आप अपनी ऊर्जा को बढ़ा सकते हैं और सवारी से जो आपके महत्वपूर्ण काम अटके हुए हैं वो आप पूर्ण करा सकते हैं। लेकिन मित्रों, नियमों का पालन करना पड़ता है। नियमों के पालन के बिना आप कुछ भी प्राप्त नहीं कर सकते, क्योंकि किसी भी देवी देवता को साधने के लिए सबसे पहले स्वयं को साधना पड़ता है, तभी जाकर के देवी देवता भी आपसे प्रसन्न होते हैं। तो ये छोटी सी जानकारी थी आप सभी के लिए। आशा करती हूँ आपको ये जानकारी समझ में आई होगी। अब अपना प्रश्न लेती हूँ। प्रश्न है सोनू वर्मा जी का। इन्होंने कहा है, गुरु माँ प्रणाम, क्या मैं सात आठ नौ नवरात्र को रात में पूजा कर सकता हूँ? क्योंकि सुबह पाँच ए एम पर करता हूँ, पर रात में विधान है। क्या सभी नवरात्र का फल मिल जाएगा इन तीन दिन में करने से? देखिए, जैसा कि आप कह रहे हैं, नवरात्र का फल आपको मिल जाएगा बच्चे। नवरात्र के फल से ये नहीं होता कि अगर आपने दिन में जाप किया है तो आपको कोई भी फल प्राप्त नहीं होगा। फल आपको अवश्य प्राप्त होगा, लेकिन जैसा कि विधान होता है रात का होता है। अगर आप रात नहीं कर पाए या आपको अज्ञान था, एक तो ज्ञान की बात होती है, एक अज्ञान की। अगर अज्ञानतावश आप नहीं पाठ कर पाए हैं तो माँ भगवती उसको क्षमा करती हैं और आपको आपके पाठ का पूर्ण फल आपको प्रदान करती हैं। तो आप इसको लेकर मन में किसी भी प्रकार का भ्रम भ्रम ना लेकर आएँ। आप पाठ करें। अगर आपने सुबह का संकल्प किया है तो आप सुबह ही करें, क्योंकि जो संकल्प लिया जाता है संकल्प उसी प्रकार से पूरा किया जाता है। अगर आपने सुबह का लिया है तो आप सुबह का करें, रात के करने की आपको आवश्यकता नहीं है। अगली बार से आप ये ध्यान रखें, जब नवरात्र प्रारंभ होंगे तब आप रात्रि के पाठ का संकल्प करें। तो इस बात को लेकर के आप बिल्कुल भी चिंतित ना हो। अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है लक्की संधू जी का। इन्होंने हमसे पूछा है, माता जी अगर कोई नवरात्र रखता है घर में से एक व्रत रखे तो माँ लहसुन प्याज खाएँ या ना खाएँ? देखिए लक्की जी, अगर आपके घर में कोई भी एक व्यक्ति नवरात्र के व्रत रखता है, यानी नौ के नौ दिन व्रत रखता है और चौकी अगर आपके घर में लगाई जाती है तो सभी व्यक्तियों का ये कर्तव्य होता है कि वो लहसुन प्याज से परहेज करें। घर के सभी सदस्यों को लहसुन प्याज से परहेज करना चाहिए। और अखर आपके घर में किसी भी प्रकार की अखंड जोत लगाई गई है तो फिर फिर तो आपको इस बात का सख्ताई से पालन करना होगा कि आप लहसुन प्याज का सेवन बिल्कुल ना करें, क्योंकि नवरात्रि में लहसुन प्याज का सेवन करना वर्जित होता है।
लेकिन ये नियम होते हैं, अगर आप इन नियमों को मानते हैं तो अच्छी बात है, नहीं मानते तो कोई ईश्वर तो आपका हाथ पकड़ने के लिए नहीं आता है। लेकिन जो नियम है आप उनका पालन करेंगे तो आपको ईश्वर की कृपा अवश्य ही प्राप्त होगी। तो मित्रों, आशा करती हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको समझ में आई होगी, आपको अपने प्रश्नों के उत्तर भी मिले होंगे। माँ भगवती से यही प्रार्थना करती हूँ कि वो आपके भंडारे भरती रहे, आपकी सभी मनोकामनाओं को वो पूर्ण करती रहे। आपसे फिर मिलूंगी अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय महाकाली, जय महाकाल।